एक ऐसे प्रधानमंत्री जिनकी ईमानदारी की मिसालें आज 21वीं सदी में भी भारत में दी जाती हैं। एक ऐसे प्रधानमंत्री जिनकी जब डेथ हुई तो उन्होंने जो लोन ले रखा था बैंक से अपनी एक कार के लिए, और डेथ तक जब वो लोन नहीं चुका पाए तो बैंक ने उन प्रधानमंत्री की धर्मपत्नी को जब ये ऑफर किया कि हमें आपके पति का अब लोन नहीं चाहिए, हम इसे माफ करते हैं, तो उनकी धर्मपत्नी ने अपने मृत प्रधानमंत्री पति की पेंशन से वो कार की जो लोन है वो पूरी की थी। एक ऐसे प्रधानमंत्री जब वो प्रधानमंत्री बनने से पहले रेलवे मिनिस्टर थे तो उन्होंने अपनी मां को यह बताया तक नहीं था कि वो रेलवे मंत्री है, क्योंकि वो अपने परिवार को, अपने आसपास के लोगों को ग्राउंडेड रखना चाहते थे, जमीन से, जमीन के स्तर से जुड़ा हुआ रखना चाहते थे। जी हां, हम बात कर रहे हैं भारत के लाल Lal Bahadur Shastri की। शायद इस देश के सबसे महानतम प्रधानमंत्री, सबसे ज्यादा पॉपुलर और हम में से सबसे ज्यादा लोगों से सबसे ज्यादा फेवरेट प्रधानमंत्री। लेकिन Lal Bahadur Shastri के जीवन की बहुत सारी ऐसी कहानियां हैं जिसके बारे में आज तक किसी भी तरीके का खुलासा नहीं हुआ है। जब 1965 में भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था और भारत ने जब वो वॉर जीता और पाकिस्तान सरेंडर करता है और ताशकंद अग्रीमेंट जब होता है, जो उस वक्त के यूएसएसआर में आता था, जो आज के उज्बेकिस्तान में आता है, तो शास्त्री जी वहां से एक बहुत बड़ी खबर लेकर वापस आने वाले थे। कई लोगों का यह कहना है कि शास्त्री जी की वहां पर मुलाकात नेताजी सुभाष चंद्र बोस से भी हुई थी, क्योंकि यह भी एक थ्योरी है कि 1945 में नेताजी की डेथ नहीं हुई थी प्लेन क्रैश में, और नेताजी सुभाष चंद्र बोस शास्त्री जी से वहां मिले थे। और खबर यह आ चुकी थी सूत्रों के अनुसार कि शास्त्री जी शायद नेताजी सुभाष चंद्र बोस को लेकर भारत आ रहे हैं, लेकिन जिस दिन वो भारत आने वाले थे उससे एक रात पहले उन्हें हार्ट अटैक आ जाता है और उनकी डेथ हो जाती है। और जब उनकी बॉडी को भारत लाया जाता है तो भारत सरकार, जो उस वक्त कांग्रेस की सरकार थी, वो पोस्टमार्टम तक नहीं करवाती है। यहां तक कि Lal Bahadur Shastri की फैमिली का यह कहना था कि जब Lal Bahadur Shastri का मृत शरीर भारत लाया गया तो उनके नाखून और शरीर नीले पड़ चुके थे और उनके चेहरे पर और उनके पीठ पर नीले और सफेद रंग के अजीब तरीके के धब्बे थे। यहां तक कि उनके लोअर एब्डोमिनल और उनकी गर्दन पर कट्स के निशान भी थे। और ये हार्ट अटैक से तो हमें समझ में नहीं आती चीजें। तो यहां पर Lal Bahadur Shastri के परिवार ने ये पूरी तरीके से डिमांड रखी थी सरकार के सामने कि उनका पोस्टमार्टम होना चाहिए, लेकिन पोस्टमार्टम उनका हुआ नहीं और उनकी जो डेथ की सीक्रेट है वो आज भी वैसी की वैसी जमीन के नीचे दबी रह गई। ये बहुत सारी थ्योरीज और अलग-अलग तरीके के पॉइंट्स हमें अनुज धर की रिपोर्ट में देखने को मिलते हैं और इसी चीज के बारे में आज हम डिटेल में और आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले Chahalacademy आप सभी UPSC civil services aspirants के लिए जो फाइनेंशियल ऑब्स्टेकल्स की वजह से इस एग्जामिनेशन को क्रैक करने का सपना पूरा नहीं कर पा रहे हैं, दिवाली के शुभ अवसर पर आप सभी एस्पिरेंट्स के लिए Chahalacademy एक स्कॉलरशिप लेकर आया है, जहां पर ऑनलाइन मोड में प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी करवाई जाएगी और उसके लिए आप सिर्फ 49,999 रुपीस में स्कॉलरशिप के बाद आप यहां पर इस कोर्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर इसी ऑनलाइन मोड को अगर आप रिकॉर्डेड लेक्चर में चाहते हैं तो उसके लिए आपको सिर्फ 19,999 रुपीस पे करने पड़ेंगे, लेकिन यहां पर दिवाली जो कोड है वो यूज करना पड़ेगा। तो वापस चलते हैं अब हम लोग अपनी कहानी पर, जहां पर हम Lal Bahadur Shastri के बारे में जानने की कोशिश करेंगे डिटेल में और आसान भाषा में। <clears throat> देखिए, Lal Bahadur Shastri जो है वो एक प्रोमिनेंट फिगर रहे हैं इंडिया की पॉलिटिकल हिस्ट्री में, और हमें आजादी में भी उनका बहुत ज्यादा योगदान हमें देखने को मिलता है। इनका फ्रीडम के स्ट्रगल में भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा है और ये भारत के दूसरे प्रधानमंत्री रहे हैं। ताशकंद अग्रीमेंट में इनका बहुत बड़ा रोल रहा था, क्योंकि भारत पाकिस्तान का जब युद्ध देखने को हमें मिला था जिसमें भारत की जीत हुई थी 1965 में, तो यहां पर यूएसएसआर ने आकर बीच में इस वॉर का अग्रीमेंट करवाया था, जिसमें पाकिस्तान की तरफ से उनके एग्जीक्यूटिव हेड और हमारी तरफ से Lal Bahadur Shastri जो है यहां पर गए हुए थे। भारत जब आजाद हुआ था 1947 में, तो शास्त्री जी को यहां पर पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी जो है उत्तर प्रदेश का यहां पर बनाया गया था पहली बार। और 1947 में जब इंटरिम गवर्नमेंट या अंतिम सरकार चल रही थी, अंतरिम सरकार, तो उन्हें पुलिस और ट्रांसपोर्टेशन का मिनिस्टर भी बनाया गया था। और पहली बार जो फीमेल सिटीजन्स हैं इंडिया की, जो भारत की महिलाएं हैं, उनको यहां पर कंडक्टर पहली बार यहां पर बनाया गया था। शास्त्री जी का ये डिसीजन था, वुमेन एम्पावरमेंट की तरफ हमें देखने को मिलता है। और बाद में उन्हें रेलवे और ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर भी बनाया गया था 1956 में, जब पंडित नेहरू प्रधानमंत्री थे तो Lal Bahadur Shastri यहां पर रेलवे मिनिस्टर थे। और 1956 में तमिलनाडु में एक रेलवे एक्सीडेंट, एक ट्रेन एक्सीडेंट होता है जिसमें 144 लोगों की डेथ हो जाती है और इसकी पूरी जिम्मेदारी नैतिकता के आधार पर Lal Bahadur Shastri लेते हैं और वो रेजिग्नेशन दे देते हैं। यहां पर नेहरू जी को बहुत अचंभा होता है कि कोई ऐसा भी व्यक्ति हो सकता है जो मंत्री होते हुए सबसे सबसे ज्यादा उच्च पद पर बैठते हुए किसी एक एक्सीडेंट की जिम्मेदारी पूरी की पूरी अपनी ले और इस्तीफा दे देते हैं। हालांकि बाद में 1959 में उन्हें कॉमर्स और इंडस्ट्रियल मिनिस्टर बनाया जाता है और 1961 में फाइनली उन्हें फिर होम मिनिस्टर भी बनवाया जाता है। और नेहरू जी की जब डेथ हो जाती है 1964 में, तो इसके बाद Lal Bahadur Shastri जो है इंडिया के दूसरे प्रधानमंत्री बनते हैं और ऐसे पहले प्रधानमंत्री बनते हैं जिनका सेक्रेटरी एक ias ऑफिसर यहां पर होता है। अब अगर इनकी अचीवमेंट्स की बात करें तो सबसे पहले देखते हैं कि व्हाइट रिवॉल्यूशन को इन्होंने सपोर्ट किया था। 1964 में इन्होंने नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड जो है एस्टैब्लिश किया था।
आनंद में, गुजरात में 1965 में कई अलग अलग तरीके के एग्रीकल्चरल इंस्टीट्यूट्स इन्होंने बेसिकली एस्टैब्लिश किए थे, जिसमें आपको सबसे important agriculture price commission, food corporation of India, national seed corporation, warehouse corporation of India जैसी चीजें देखने को मिलती है। यानी कि जो बेसिकली एग्रीकल्चर रिवॉल्यूशन पंडित नेहरू ने 1959 से लेकर 1956 तक शुरू की थी, उसमें शास्त्री जी ने भी आगे चलकर यहां पर बहुत बड़ा रोल इनका था। अब हम लोग बात करते हैं अपने मुख्य मुद्दे पर कि शास्त्री जी की डेथ से रिलेटेड क्या-क्या थ्योरीज हमारे सामने है आज की डेट में। शास्त्री जी की डेथ इलेवेंथ ऑफ जनवरी 1966 को ताशकंद में हुई थी। ताशकंद का जो अग्रीमेंट है उसको तुरंत साइन करने के बाद, वैसे अगर 1977 की एक रिपोर्ट के बारे में बात करें जो राज नरेन कमेटी की चेयरमैनशिप में बनाई गई थी और इन्होंने एक रिपोर्ट बनाई थी कि शास्त्री जी की डेथ के पीछे यहां पर क्या कारण है, लेकिन वो रिपोर्ट इतनी ज्यादा कंट्रोवर्शियल बनी थी कि उसको आज तक पब्लिक नहीं किया गया है। ना आप, ना मैं, ना इस देश का कोई भी आम नागरिक उस रिपोर्ट को यहां पर बिल्कुल भी नहीं पढ़ सकता। और शास्त्री जी का जो बेसिकली जब डेथ हुई थी तो उनका जो रेस्टिंग प्लेस है दिल्ली में, हम उसे यहां पर विजय घाट के नाम से जानते हैं और इनकी जो डेथ एनिवर्सरी है उसको national integrity day of India के नाम से भी यहां पर जाना जाता है। अब सवाल सबसे बड़ा यह है कि Lal Bahadur Shastri जी की जो डेथ हुई थी वो एक नेचुरल डेथ थी या कंस्पिरेसी थी, क्योंकि जो घटनाएं हमें डेथ के आसपास और उसके बाद देखने को मिलती है, बात ये समझ में आती है कि शायद ये मर्डर था, ये किलिंग थी, ये एक पूरी तरीके से कंस्पिरेसी थी। कौन से ऐसे पॉइंट्स है इसके बारे में डिस्कस करने की हम लोग कोशिश करते हैं। तो 1966 जनवरी में जब Lal Bahadur Shastri ताशकंद जाते हैं तो यूएसएसआर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में यहां पर अग्रीमेंट जो है वो फाइनल कराने की बात करता है। पाकिस्तान के जो प्रेसिडेंट है अयूब खान, वो पाकिस्तान की तरफ से आए थे अग्रीमेंट साइन करने के लिए और हमारी तरफ से शास्त्री जी वहां पर गए थे। यहां पर टेंथ ऑफ जनवरी को शास्त्री जी की जो तबीयत है वो खराब हो जाती है, ऐसा कहा जाता है, और फिर उनको कहा जाता है कि सीवियर हार्ट अटैक एक उनको आया था और उनसे उनकी डेथ वहीं के वहीं ऑन द स्पॉट हो गई थी। लेकिन जब शास्त्री जी की जो बॉडी है इंडिया लाई जाती है तो यहां पर यह देखा जाता है कि शास्त्री की जो बॉडी, शास्त्री जी की जो बॉडी है वो पूरी तरीके से नीली पड़ चुकी है और इस तरीके के सिम्टम्स डेथ के बाद हमें तब देखने को मिलते हैं जब उन्हें जहर दिया गया हो उनके खाने पीने की चीजों के साथ। अब यहां पर सरप्राइजिंग बात यह है कि जब शास्त्री जी की बॉडी इंडिया पहुंचती है तो उस बॉडी का पोस्टमार्टम भी नहीं करवाया जाता। शास्त्री जी की फैमिली बार बार ये कहती है कि इनका पोस्टमार्टम होना चाहिए, लेकिन पोस्टमार्टम जो है इनका नहीं करवाया जाता। साथ ही इनके फैमिली मेंबर्स ने कहा था कि उनके चेहरे और बॉडी में अजीब तरीके के नीले और सफेद रंग के धब्बे देखने को मिलते हैं और उनकी गर्दन और लोअर एब्डोमिनल के पास यानी निचले पेट के हिस्से के पास कट्स जो है, ब्लेड के जो कट्स हैं वो भी हमें देखने को मिलते हैं। अब यहां पर अनुज धर नाम के एक व्यक्ति हैं जिन्होंने यहां पर एक किताब लिखी है जिसका नाम है C I S I on South Asia. और यहां पर इन्होंने आरटीआई भी फाइल की थी Lal Bahadur Shastri की डेथ से रिलेटेड। तो यहां पर जो जवाब आया वो था कि सिर्फ एक डॉक्यूमेंट क्लासिफाई है, लेकिन उस डॉक्यूमेंट को यहां पर पब्लिक नहीं किया जा सकता, अदरवाइज ये इंटरनेशनल रिलेशन को खराब कर सकता है। और राइट टू इंफॉर्मेशन में ऐसे एक्सेप्शन हमें देखने को मिलते हैं कि सरकार इस तरीके की जो जानकारियां हैं वो पब्लिक नहीं करती जो इंटरनेशनल रिलेशन या इंटरनल सिक्योरिटी या इंटीग्रिटी के किसी भी तरीके से अगेंस्ट जा सकती है। अब यहां पर एक जो राज नरेन की जो कमेटी है वो भी बेसिकली आज तक किसी भी तरीके के कंक्लूजन पर नहीं पहुंच पाई। अब हम लोग बात करते हैं कुछ विटनेस थे उनकी डेथ के, शास्त्री जी की डेथ के ताशकंद में कुछ विटनेस थे। 1977 में दो विटनेस, जिनमें से एक का नाम था उनके जो सर्वेंट थे रामनाथ और दूसरे physician doctor R N Chugh. इनको बेसिकली ये कहा गया कि इंडिया की जो पार्लियामेंट्री बॉडी है उनके सामने बेसिकली आपको यहां पर आना पड़ेगा और गवाही देनी पड़ेगी। और डॉक्टर चुग जो है ये अपनी फैमिली के साथ जब बेसिकली निकले थे कहीं कार में, तो किसी एक ट्रक ने इनको ठोकर मार दी और वहां पर डॉक्टर चुग की चुग की डेथ हो गई, उनकी वाइफ की डेथ हो गई, उनके दो बेटों की डेथ हो गई, सिर्फ उनकी एक डॉटर जो है बेटी सरवाइव कर पाई। अब आप यहां पर यह देखिए कि जो रामनाथ थे उनके सर्वेंट और डॉक्टर चुग जो शास्त्री जी के फिजिशियन थे, ये दोनों एक बहुत बड़ा खुलासा करने वाले थे 1977 में मोरारजी देसाई की गवर्नमेंट के अंडर। लेकिन इससे पहले कि वो किसी तरीके का स्टेटमेंट पार्लियामेंट्री बॉडी में देते, इन दोनों की सीक्रेट तरीके से यहां पर डेथ हो गई। अब इन दोनों की ये जो डेथ है ये नेचुरल डेथ थी, सिर्फ एक्सीडेंट थी या इनका भी मर्डर किया गया था, इसके बारे में किसी भी तरीके का कोई अंदाजा नहीं है। अब यहां पर आप देखिए कि अगर रामनाथ की भी हम लोग बात करते हैं उनके सर्वेंट की, तो वो भी बेसिकली क्या है, इनको भी कार एक्सीडेंट में इनकी डेथ हो गई। हाँ, ये बात यहां पर बिल्कुल तय है कि रामनाथ जो सर्वेंट थे शास्त्री जी के, उन्होंने पार्लियामेंट्री बॉडी में गवाही देने से पहले शास्त्री जी की वाइफ को फोन करके बताया था कि जो खुलासा वो करने वाले हैं शास्त्री जी की डेथ के बारे में, वो पूरी तरीके से इस देश को हिलाकर रख देगा, बहुत बड़ा सच वो बताने वाले हैं। लेकिन इससे पहले वो सच बता पाते, चाहे उनके फिजिशियन चाहे उनके सर्वेंट, लेकिन इन दोनों की यहां पर डेथ हो गई। इसके पीछे किसका हाथ है, आपको क्या लगता है, आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब यहां पर कुछ हमें यहां पर सवाल देखने को मिलते हैं। सबसे पहला सवाल हमें देखने को मिलता है कि अगर उनके सर्वेंट रामनाथ को इतनी बड़ी सच्चाई के बारे में पता था तो उन्होंने शास्त्री जी की डेथ के 11-12 साल तक वेट क्यों किया, इससे पहले उन्होंने कुछ बताया क्यों नहीं? और यहां पर गवर्नमेंट ने, न्यू दिल्ली की जो गवर्नमेंट थी, उन्होंने बेसिकली मॉस्को से यानी यूएसएसआर से किसी तरीके के सवाल क्यों नहीं पूछे? क्योंकि अगर आज की तारीख में किसी भी देश के प्रधानमंत्री की डेथ हो जाती है भारत से बाहर, तो सीधी सी बात है कि यहां पर पोस्टमार्टम रिपोर्ट तो होनी ही चाहिए, यानी कि तो मान लीजिए अगर ऐसी स्थिति आज की तारीख में आती है कि किसी देश के प्रधानमंत्री की डेथ हो जाती है देश से बाहर या भारत के बाहर, तो उसकी बॉडी लाने के बाद तो कम से कम पोस्टमार्टम तो किया जाएगा, लेकिन ये शास्त्री जी की बॉडी के साथ नहीं किया गया। ये खुद में सवाल खड़े करता है अलग-अलग तरीके की कंस्पिरेसी का, षड्यंत्र का। क्या उस वक्त की सरकार और शास्त्री जी के अलावा जो कांग्रेस के दूसरे नेता थे, क्या वो शामिल थे? क्या राज है इनकी डेथ का और आपके हिसाब से क्या लगता है आपको, क्या शास्त्री की जो डेथ है क्या वो सिर्फ और सिर्फ हार्ट अटैक की वजह से हुई थी या फिर इसके पीछे कोई बहुत बड़ी कंस्पिरेसी थी? इसका जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। हमें आपके जवाब और पॉइंट ऑफ व्यू का इंतजार रहेगा। और इसी तरीके के डिटेल टॉपिक्स को और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को अगर आप आसान भाषा में समझना चाहते हैं जो आपकी upsc civil services examination की प्रिपरेशन को और आसान बनाएगा, so for that please stay tuned to Chahalacademy. और अगर आप इस सीक्रेट जो चीजें हुई हैं शास्त्री जी की डेथ के साथ, अगर आप चाहते हैं कि थ्योरीज ज्यादा से ज्यादा नागरिक, नागरिकों तक पहुंचे और जो रिपोर्ट पार्लियामेंट के सामने रखी गई है जो आज तक पब्लिक नहीं हुई है, अगर वो रिपोर्ट यहां पर पब्लिक की जाए तो उसके लिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करिए और Chahalacademy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए इसी तरीके के इंटरेस्टिंग कंटेंट को कंज्यूम करने के लिए। This is Anubhav Dipani signing off. I will see you in the next video. Thank you very much.